INDORE के पलासिया थाने पर एक युवती ने जमकर हंगामा मचाया। युवती के द्वारा हंगामा मचाने के कारण थाने पर वाहन चालकों की भीड़ लग गई, जिसे पुलिसकर्मियों ने तितर बितर किया। फिलहाल हंगामा तकरीबन आधे से एक घंटे तक जारी रहा। वहीं युवती को काफी समझाइश देने के बाद भी जब युवती समझने को तैयार नहीं हुई तो थाना प्रभारी और सीएसपी उसे थाने पर ही छोड़कर थाने के बाहर निकल गए।
पूरा नज़ारा आप देख रहे हैं, ये किसी फिल्म की शूटिंग का नहीं है, बल्कि INDORE के पलासिया थाने का है, जहां पर एक युवती मकान मालिक की शिकायत करने के लिए आई थी। वहीं उसके शरीर पर चोट के निशान भी थे। पुलिस ने युवती के चोट के निशान को देखते हुए उसे मेडिकल के लिए हॉस्पिटल पहुंचाने की तैयारी की, लेकिन उसी दौरान युवती ने अपना आपा खो दिया और जमकर हंगामा करने लगी। थाना प्रभारी के साथ ही थाने पर पदस्थ पुलिसकर्मी के साथ ही सीएसपी ने भी उसको काफ़ी समझाइश दी, लेकिन उस पर किसी भी अधिकारी की समझाइश का कोई असर नहीं हुआ। अतः काफ़ी देर तक पुलिसकर्मी उसे समझाइश देते रहे, लेकिन जब युवती पुलिसकर्मियों को नज़रअंदाज करती रही तो थाना प्रभारी और सीएसपी उसे थाने पर छोड़कर थाने के बाहर निकल आए। थाना प्रभारी और सीएसपी को थाने से जाते देख युवती उनके पीछे दौड़ी, लेकिन पुलिसकर्मियों ने उसे पकड़कर वापस थाने लेकर आए। उसके बाद भी युवती पुलिसकर्मी से अभद्रता करती रही। वहीं मीडियाकर्मी पहुंचे तो उनसे भी युवती ने अभद्रता की और धमकी दी कि यदि मेरे खिलाफ कुछ भी छापा और दिखाया तो कार्रवाई करूंगी। वहीं युवती ने तकरीबन एक से डेढ़ घंटे तक थाने पर यूं ही हंगामा किया। हंगामे को देख पुलिसकर्मियों ने सख्ती दिखाते हुए पुलिस महिला कर्मियों की मदद से युवती को थाने से रवाना किया। ब्यूरो रिपोर्ट, khabar madhya pradesh.